नमस्कार दोस्तों आपके अपने यूटूब चेनल स्री निवास कंस्ट्रक्शन में आपका स्वागत है मेरा नाम सेलेंद्र सिंग परिहार आज एक भूतिक खुबसुरत मगान आपके लिए विजिट लेके आया हूँ आए मगान का लूप लेते हूँ आए दोस्तों मगान के अंदर चलते हैं अपन यह हमारा पार्किंग इसका है यह लोहे का गेट है पांच फिट का दोनों तरफ ओपन होने वाले दोस्तों प्रेंट में वाटर टेंग ए जिसकी केपेसिटी इसमें आपको बोरिंग प्रोवाइड करवार रहे हैं दोस्तों जो आप तीन से चार तुविलर अराम से खड़ी कर सकते हैं यह अपना मीटर आगया है दोस्तों अब अपन चलते हैं अपने होल की दराव तो फ्रेंड में आपको मेश डोल लगा हुआ है जोगी भूदल है और एसे सवर्क हुआ है इसको ओपन करते हैं अबन ग्रेनाइट का चोखट है और सागवान का गेट दोस्तों बहुति फुल डिजाइन है यह बहुति सुन्दर का होल दोस्तों यहां पर लाइट की थोड़ी कमी है लाइट अभी लगना बाकी है थोड़ा आपको अंधिरा लगेगा यह अल में आपको फुल प्योपी करवा के दे रहे हैं द अब इतर की तरफ आते हैं तो लोई की सेफ्टी के साथ में एलुमिनियम का चेक्शन त्री टेक वाला सेक्शन आपको लागा के दे रहा है ब्लेक कलर में अब आगे चलते हैं अपने कीचेन की तरफ अंदार अपना कीचेन लाइट की थोड़ी समझ्या है इसमें अभी सनम नकना भी बाकी है दोस्तों ग्रीन एड का वर्फ हुआ है इस्टिल का पुरा काम है इस्टोरेश रखने में आपको समझ्या नहीं आएगी अभी इसमें काम बाकी है डूपीट तक की टाइल से यहां पर अभी चिन्नी आना बाकी है उपर भी इस्टोरेश पूरी आपको प कर सकते बरतन विवाश कर सकते कीचन से लगा हुआ बहुश एरिया है यह हमारी कॉमन लेट बात हो गई पीटिंग आना भी बाकी है फैमिली लाइट की कारण से आपको थोड़ा अनकंफर्ट फिलो रहा होगा बागे आपको मकान दिख जाएगा यह हमारा बहुत की खुब सुरा सा बेडरोम है फश्ट इसमें छत में भी फूल प्योपी करके दे रखी दोस्तो आई अपन आगे की तरफ चलते हैं इसमें रेंटिनेश हैं दोस्तों छत में उपर की तरफ अपन चलते हैं एसे एस की रेलिंग है ब्लेक ग्रेनाइट और टाइल्स के साथ में आगे चलते हैं अपने अपने सेकेंड बेडरोम की तरफ बढ़ते हैं वाह क्या बात है या वेडरोम है सुन्दर सा वेडरोम छत में फुल प्योपी करके दे रखिए आपको दोस्तों और यहां पर अपनी अटेज लेड बात है भोती खुपसर टाइस लगा के रख रखिए दस फिट तक की हाइट है आट फिट तक की टाइस लगा के दे रखिए फ्रेंड्स इसमें भी लोहे की सेफटी के साथ लोहे की ग्रील लगा रखिए री टेक विंडो लगी हुई है यह हमारी यहमारा हिस्सा हो गया जैल्री जिसमें एसेस का देंड़ा है एसेस की रेलिंग है और ग्लास का वरक है इसमें चट में देखें आप तो तो सी पीवीसी की सीट है, फुली वाटर्टूप सीट है दोस्तों, अपन आगे चलते हैं, अपने थर्ड बेडरूम की तरव अपन बढ़ते हैं, इसमें टाइल्स की बात करें, तो दो बाय चार की इसमें टाइल्स है, स्विचे सारे कमपनी के लगे हुए हैं, आइए फ्रे इसमें अभी फीटिंग आना बाकी है, और यह हमारा थर्ट बेडरूम है, इसमें भी छट में प्योपी करके दे रखिये, हर कमरे में एक दिवार पर वाल पेपर आना भी बाकी है, राइट पर कुछ काम है, जो भी बाकी है दोस्तों, यह आपने पूरे घर का लूग ले ल बन जलते हैं, टेरेश पर होते हैं, इसमें भी आपको स्टोरेज रखने के लिए प्रवाइट करा रखा, यहां पर आप आपका अपना जो अन्यूस समान जिसको बोलते हैं वो आप रख सकते हैं, और इसमें दोस्तों दोनों तरफ दरवाजेंगिंग, यह अपना पीशे की तरफ की दिषफ चलते हैं इसमें दोनों तरफ है ये भूट कम मगानओं में आपको सब्सक्राइब देखने जाने तो आए दोस्तों इस मगान को तो आपने देकी लिए इसके बीटेयARE में आपन बात करते हैं इसकी के जिब को सब्सक्राइब तो इस्टार नेचर में यह इस्टार सिविटी में यह मगान बना हुआ है किसाइश की बात करें 15 बाइं बना उइथी अगर कीमत की बात करें ढोकर नीच्च अधर कीमत ही بहुती किमत में पर चोटी फिमेली के लिए बहुती अच्छा मकान बनाकर हम दे रहे हैं इसकी कीमत है मात्र और मात्र बावन लाग रुपए 52 लक दोस्तों अलविदा चाहूँआ फिर मुलाकात होगी एक खुब्सूरत से मगान एक खुब्सूरत से वीडियो के साथ में आपको इसी तरह इस चेनल पर कम बजट में आपको मकान प्रोवाइड में कराऊंगा इस मकान की अधिक जानकरी के लिए आप डिस्क्रिप्शन म कर सकते दोस्तों चैनल के साथ जुड़े रहें चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन का बटन जरू दबाएं ताकि हमारी नई नई वीडियो आप तक पहुशती रहें धन्यवाद